Welcome once again in POLY KNOWLEDGE YouTube channel. तो गाइस आ गए हम अपने डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स की न्यू क्लास में, जिसमें हम आपको न्यू चैप्टर पढ़ाएंगे फ्लिप फ्लॉप। तो हम बताते हैं आपको फ्लिप फ्लॉप क्या होता है कि एक प्रकार का क्या होता है, Sequential circuit होता है। क्या होता है? Sequential circuit होता है। अभी तक हमने जो पिछले प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा वो कौन सी सर्किट थी, वो हम क्या करते थे, combinational circuit पढ़ते थे। पीछे अभी हमने जितने भी चैप्टर, चैप्टर में जितने भी सर्किट पढ़े वो हमारा क्या था, combinational circuit. जैसे हमारा था हाफ एडर और फुल एडर, फुल एडर बाद मल्टीप्लेक्सर, इनकोडर, डिकोडर, जितने भी पढ़े हमने सब स्ट्रक्चर सब क्या थे, combinational circuit थे। लेकिन क्या था कि हमें पढ़ना क्या है अब, sequential circuit. अगर हमें इन दोनों में डिफरेंस पता हो जाएगा सीक्वेंशियल कॉम्बिनेशन में, तो हमें ये भी पता चल जाएगा किस प्रकार से क्या होता है combinational circuit होता है और किस प्रकार से sequential circuit होता है। तो हम सबसे पहले बताते हैं क्या होता है combinational circuit. Combinational circuit जो होता है उसका जो हमारा आउटपुट होता है वो क्या करता है, इनपुट पर डिपेंड करता है, उसके प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड करता है। इसका आउटपुट क्या होगा, इसके प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड करेगा, इसके प्रेजेंट इनपुट पे डिपेंड करेगा। Combinational circuit जो है उसमें क्या होता है, आउटपुट उसके प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड करता है। लेकिन जो हमारा sequential circuit है इसमें क्या होता है, sequential circuit में जो इसका आउटपुट होता है, आउटपुट क्या करता है, इसके present input and past output पर भी डिपेंड करता है। क्या करता है, present input plus past output. अभी इसका मतलब समझाता हूँ क्या होता है। मतलब क्या हुआ कि combinational circuit जो है, इसका ब्लॉक डायग्राम कुछ इस प्रकार से है। Combinational circuit का मान लीजिए इसमें क्या है, तीन इनपुट हैं और तीन आउटपुट हैं, तो ये हो गया हमारा combinational circuit. ओके, लेकिन sequential circuit में क्या होता है, एक हमारा मेमोरी बिट एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है इसी combinational circuit में। Combinational circuit में अगर हम एक मेमोरी बिट एक्स्ट्रा ऐड कर दें तो हमारा क्या हो जाएगा, sequential circuit हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा जो sequential circuit होता है क्या करता है, ये तो combinational circuit को रखता ही अपने साथ। जैसे ही हमारा इसमें इनपुट दिए हम, लेकिन क्या होगा, एक यहाँ आउटपुट प्राप्त होगा, उसके बाद यहाँ पर एक मेमोरी एलिमेंट रहेगा। क्या रहेगा, मेमोरी एलिमेंट रहेगा जो कि क्या करेगा, यहाँ से प्राप्त होने वाले आउटपुट के बिट को सेव करके फिर फिर से क्या करेगा, फीडबैक पाथ यहाँ पर प्रोवाइड करेगा। मेमोरी एलिमेंट क्या करता है, फीडबैक पाथ प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पर लगाया जाता है। तो क्या हुआ कि हमारा कॉम जो Sequential circuit है उसका जो आउटपुट है वो क्या करेगा, प्रेजेंट इनपुट पर डिपेंड ही करेगा, लेकिन ये भी इस पर भी डिपेंड करेगा इसमें आउटपुट क्या आया था उसे क्या करेगा, उस आउटपुट को इस मेमोरी में सेव करके क्या करेगा, फीडबैक पाथ के रूप में देगा। क्या करेगा, फीडबैक पाथ के रूप में देगा। अब ये मतलब combinational circuit जो है, सॉरी Sequential circuit जो है उसके अंदर कौन कौन से सर्किट आते हैं, काउंटर हो गया, फ्लिप फ्लॉप हो गया, उसके बाद आएगा काउंटर, फ्लिप फ्लॉप, रजिस्टर आएगा, ऐसे मतलब आते हैं ढेर सारे। तो इसका हम क्या करते हैं, आपको एक उदाहरण दिखाते हैं। जैसे मान लीजिए combinational circuit में हमने बताया क्या होता है, फुल एडर। इसका क्या होता है example, full adder, half adder, multiplexer, decoder, encoder, ऐसे जो होते हैं डीमल्टीप्लेक्सर, ये सब combinational circuit के उदाहरण हैं। तो फुल एडर में जैसे अभी हम क्या करते हैं, वन जीरो, सॉरी ये हाफ एडर है ऐड कर रहे हैं जो, तो वन जीरो का अभी, अभी जैसे हमने जोड़ा क्या हुआ, वन जीरो का कितना आ गया, वन, ओके। लेकिन अगर हमें फिर से क्या करना है, जीरो वन को जोड़ना, क्या करना है, जीरो वन को जोड़ना है, तो फिर से हम क्या करेंगे, जोड़ेंगे, आएगा वन। मतलब क्या हुआ कि जैसे हमारे पास जितने हाफ एडर रहेंगे वो दो बिट को अगर जोड़ रहे हैं तो उनका क्या मतलब रहेगा, पीछे वाले बिट से मतलब नहीं रहेगा। लेकिन जैसे हमारा क्या है, इसमें देखिए Sequential circuit में क्या है, काउंटर है, काउंटर है Sequential circuit में। काउंटर क्या करेगा, अगर जैसे इसे मतलब काउंटिंग करना है, जीरो किया, जीरो वाला जो प्रीवियस आउटपुट था उसको क्या करेगा, सेव करेगा मेमोरी में। उसके बाद सेव करने के बाद इसमें फिर से जब वन ऐड कर देगा जीरो में तो यहाँ वन प्राप्त हो जाएगा। और फिर जब ये वन क्या होगा, जाके मेमोरी में सेव होगा, यहाँ पर क्या होगा, मेमोरी में सेव होगा, तो इस वन में क्या करेगा, फिर से एक ऐड करेगा, तभी हमें क्या प्राप्त होगा, टू प्राप्त होगा। और फिर ये टू हमारा क्या होगा, मेमोरी में जब जाके सेव होगा मेमोरी में, और ये मेमोरी क्या करेगा, मेमोरी ऐसे ही यहाँ से फीडबैक पाथ के रूप में क्या करेगा, टू देगा।
और जैसे ही टू देगा वो क्या करेगा, टू में फिर से यहाँ पर एक जोड़ देगा तो क्या हो जाएगा, हमारा थ्री प्राप्त हो जाएगा। कुछ क्या करता है, इसी प्रकार से हमारा ये काउंटर वर्क करता है कि ये पहले पिछले वाले आउटपुट को सेव कर लेता है, उसके बाद उसे फीडबैक पाथ के रूप में सेंड करके उसमें ऐड करके क्या करता है, निकालता है जैसे आउटपुट एक ऐड करे, मतलब जैसे जैसे उसकी वर्किंग रहेगी। अगर काउंटर है तो एक ऐड करके निकालेगा, रजिस्टर है तो क्या करेगा, सेव करता रहेगा, फ्लिप फ्लॉप रहेगा तो मेमोरी बनाएगा। ऐसे सबकी जिसकी जिस प्रकार से वर्किंग वो करते हैं। अभी काउंटर है वो सेव करके क्या कर रहा है, नेक्स्ट आउटपुट जब दे रहा है तो उसमें एक ऐड कर दे रहा है, और जो रजिस्टर रहेगा वो जिसका उसका जो काम रहेगा वो करेगा। तो इस प्रकार से जैसे हमने Sequential circuit में काउंटर पढ़ा, काउंटर क्या करता है, हमारा अगर बीट प्रीवियस वाला सेव ना करे प्रीवियस आउटपुट, तो नेक्स्ट वाला आउटपुट क्या होगा वो दे नहीं पाएगा। जैसे ये combinational circuit जो था इसमें क्या होता है, ये प्रीवियस आउटपुट को सेव नहीं किया उसे, क्योंकि काम ही नहीं है उसका सेव करने का। जीरो वन ऐड किए वन आ गया, फिर वन जीरो वन ऐड किए वन आ गया, कोई चेंज ही नहीं। लेकिन काउंटर क्या करता है, जैसे अगर उसे काउंट करना है तो पहले जीरो देगा, उसके बाद अगर ये प्रीवियस वाला आउटपुट उसके पास सेव रहेगा तभी उसमें वन ऐड करके वो वन करेगा, फिर इस वन को ये सेव रहेगा तो इसमें वन ऐड करके टू करेगा, फिर ये टू सेव रहेगा तो इसमें वन ऐड करके थ्री करेगा। इस प्रकार से काउंटिंग करेगा। तो ये काउंटर Sequential circuit है। Sequential circuit में आपने देख लिया कि अगर मेमोरी नहीं रहेगी तो ये प्रीवियस आउटपुट को सेव नहीं कर पाएगा और नेक्स्ट आउटपुट दे नहीं पाएगा। ओके, तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, आपको combinational circuit और Sequential circuit के चार पांच क्या करते हैं आपको अंतर बताते हैं, डिफरेंस। तो अभी हम उस चार्ट को लिख देते हैं जिससे आपको आसानी हो जाए टाइम ना वेस्ट करते हुए। ये हमारा क्या है, combinational circuit और Sequential circuit में हमने कुछ डिफरेंस लिख रखे हैं। तो हमारा combinational circuit के लिए क्या है, सबसे पहला डिफरेंस है कि the output of combinational circuit depend on only current input. Okay, तो हमारा क्या हो गया कि मतलब कह रहा है कि जो combinational circuit का आउटपुट होता है वो क्या करना है, करंट इनपुट पे डिपेंड करता है। और Sequential circuit में क्या है, current output depend on external input and previous state. मतलब जो उसका करंट आउटपुट है वो क्या करता है, इंटरनल इनपुट और प्रीवियस स्टेट, मतलब आउटपुट का प्रीवियस स्टेट क्या था जो कि मेमोरी में सेव करके फीडबैक पाथ के रूप में हमें पहुंचाया जाता है, उसी के लिए वो पूछ रहा है प्रीवियस स्टेट क्या था आउटपुट का।
नेक्स्ट डिफरेंस दोनों में क्या है, देयर इज नो मेमोरी, मतलब combinational circuit क्या कह रहा है कि there is no memory element and feedback path, कि मतलब जो combinational circuit है वो मेमोरी एलिमेंट नहीं रखता है और ना वो फीडबैक पाथ यूज करता है। लेकिन क्या है, sequential circuit में memory element are connected to the combinational circuit. Memory element जो है वो कनेक्टेड रहता है किससे, combinational circuit से। एंड क्या करता है, for a feedback path, from a feedback path के रूप में क्या रहता है, कनेक्टेड रहता है। जो हमारा कॉम्बिन sequential circuit है उसमें मेमोरी एलिमेंट combinational circuit में क्या करता है, ऐड रहता है फ्रॉम ए फीडबैक पाथ के रूप में। जबकि क्या है, नेक्स्ट डिफरेंस है कि जो हमारा combinational circuit है वो data can not be stored in, मतलब वो डाटा स्टोर नहीं कर सकता अपने अंदर combinational circuit. लेकिन ये जो हमारा sequential circuit है वो कह रहा है data can be stored in sequential circuit. Sequential circuit में आप डाटा स्टोर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, आप डाटा स्टोर कर सकते हैं। और जबकि हमारा जो लॉजिक गेट है, ये combinational circuit में क्या क्या आते हैं, जैसे आएगा लॉजिक गेट आएगा, डिकोडर आएगा, मल्टीप्लेक्सर आएगा, डीमल्टीप्लेक्सर आएगा, ये सभी क्या होते हैं हमारे आते हैं combinational circuit में। और जो हमारा sequential circuit के अंदर आता है वो क्या होता है, फ्लिप फ्लॉप होता है, रजिस्टर होता है, काउंटर होता है, मेमोरी होते हैं। तो ये क्या है, सभी sequential circuit है। तो इस प्रकार से हमारे में क्या होगा, combinational circuit and sequential circuit में हमने डिफरेंस बता दिया आपको चार। और इस वाले चैप्टर में आप क्या पढ़ेंगे, यहाँ पर पढ़ेंगे R S flip flop, J K flip flop, T flip flop, D flip flop. ये क्या करेंगे, ये चार फ्लिप फ्लॉप आप क्या पढ़ेंगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। इस आर एस फ्लिप फ्लॉप को हम आर एस लैच के नाम से भी जानते हैं, आर एस लैच के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो नेक्स्ट वाला वीडियो हमारा क्या रहेगा, इस आर एस लैच के ऊपर रहेगा। तो thank you दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम आपके लिए जल्दी।